Hello everyone, welcome on Biology Village. And guys, now we are going to discuss 20 very important question that concern to the especially कहें तो ENZYMES और एंजाइम काइनेटिक्स और एंजाइम की जो प्रोफेंसी होती है उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात, पहला क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अगर हम कहें तो most suitable for the GIC as well also same significance for the GI TGT and PGT examinations. तो गाइज हम पहला क्वेश्चन देखते हैं कि the value of S, S का मतलब क्या होता है? सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट। आपने सुना होगा जब हम राइबोसोम को लिखते हैं ना, सेवेंटी एस राइबोसोम प्रोकैरियोट्स में और एटी एस इन यूकैरियोट, तो जहाँ पे जो एस का रेफरेंस होता है वो सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट से होता है। सेडबर्ग यूनिट जो होती है उसका जो कॉफिशिएंट होता है उससे हम बात करते हैं। Sedimentation coefficient just equal to the rate of sedimentation की बात करता है। तो इसकी एक वैल्यू होती है, वो वैल्यू का जो लिमिट है मतलब रेंज है वो क्या होती है, उसकी रेंज को हम बात करते हैं किस रेंज के बीच में होती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका है सी, मतलब one into ten power thirteen to two into ten power thirteen second, इतनी इसकी वैल्यू होती है सेडिमेंटेशन कॉफिशिएंट की, मतलब इस वैल्यू के बीच में ये वेरी करता रहता है। Now second question में हम बात करेंगे the programmed cell death called apoptosis. पहली बात समझिएगा, पहले क्वेश्चन में बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाती हैं कि जो प्रोग्राम्ड सेल डेथ मतलब हमारी बॉडी के थ्रू खुद एक ऐसा प्रोग्राम, सुनियोजित प्रोग्राम होता है जिसके थ्रू वो सेल की लाइसिस करता है, जिसे हम कहते हैं एपोप्टोसिस। स्पेशली जो कैंसरस सेल्स होती है उन केस में ये चीज़ देखने को मिलती है। Is mediated by proteolytic enzyme. Proteolytic का मतलब एंजाइम जो प्रोटीन को कैटालाइज कर सकते हैं, प्रोटीन को ब्रेक डाउन कर सकते हैं। सिंथेसाइज्ड एज प्रो ENZYMES, और ये जो प्रोटियोलिटिक एंजाइम जो होते हैं वो सिंथेसाइज कैसे होते हैं? प्रो एंजाइम की फॉर्म में। प्रो ENZYMES का मतलब ऐसे एंजाइम की उन्हें एक्टिवेट करने के लिए अपना कुछ पार्ट ब्रेक करना पड़ता है, तो ऐसे ENZYMES को हम क्या बोलते हैं? Pro enzymes and biochemical terms zymogens बोलते हैं। जैसे आपने सुना होगा एब्जाइम्स, ठीक है, उसी तरीके से ये zymogens होते हैं। तो जाइमो, इसमें दो को इन्फॉर्मेशन तो आपको ऐसे ही मिल रही है गाइस कि proteolytic enzyme synthesized as pro enzymes, उन्हें हम क्या बोलते हैं? zymogen बोलते हैं। अब पूरी प्रोसेस क्वेश्चन को एक बार फिर से पढ़ लेते हैं कि programmed cell death mediated by proteolytic enzymes it is, वो कौन से, ऐसे भी बात कर सकते हैं क्योंकि दो क्वेश्चन तो हमने आपको इसमें क्वेश्चंस में ही बता दिया आपको। अब इसमें सिंपल सा प्रोग्राम सेल डेथ जो होती है गाइस उन्हें कौन से एंजाइम के थ्रू मीडिएट किया जाता है, तो आप सब आ, समझ सकते हैं गाइस प्रो इलास्टेज। देखिए इलास्टेज का मतलब होता है आपका लिपिड वाले एंजाइम से, ठीक है, और राइबोन्यूक्लियेज आप समझ सकते हैं जब आरएनए एंजाइम का काम करता है तब उसे राइबोन्यूक्लियेज बोलते हैं, और उसका पी वन जो होता है कि स्पेसिफिक आरएनए होता है, राइबोन्यूक्लियेज या RIBOZYMES होता है। एंड थर्ड वन होता है कैस्पेज। तो these are the third जो ऑप्शन है आपका C caspase. These are enzymes that secrete as proenzymes, this secrete as zymogens and are targeted and are dedicated for operating programmed cell death in the body. तो correct answer guys C. And question number third में बात करेंगे, बहुत ही कॉमन सा पॉइंट आता है, बायोकेमिस्ट्री की बुक उठा के देखेंगे तो आपको पहले बहुत सारी जगहों पे टर्म देखने को मिलेगा। यूबिक्यूटिन, यूबिक्यूटिन क्या होता है गाइस?
An algal species role in killing of mosquito larvae, a protein targeted to photodegradation by 26S proteasome, a vitamin, a neurotransmitter for skeletal movement. तो वो इसमें क्वेश्चन में कुछ नहीं है, सिंपल से अगर आपको थोड़ा सा भी हिंट है तब आप इसका आंसर निकाल सकते हो। अब एक जनरल की आपको कुछ भी नहीं पता है कि भाई यूबिक्विटिन है क्या, उस केस में आप क्या ये आंसर निकालना थोड़ा सा टफ हो जाएगा। अगर आपको थोड़ा सा भी आइडिया, आपने बायोकेमिस्ट्री की बुक कभी खोली भी है और एंजाइम काइनेटिक्स देखा था तो आप बहुत ईजिली इसका आंसर कर सकते हो। तो guys ubiquitin just a protein targeted to photo degradation. Photo degradation इसका होता है किसके थ्रू, 26S प्रोटियोसोम के थ्रू। ठीक है, तो ये इसका एक जनरल टर्मिनोलॉजी हो गई कि एक प्रोटीन होती है जो targeted for photo degradation by 26S proteasomes. Now बड़ा सिस्टमेटिक क्वेश्चन गाइज, एकदम जस्ट आपका सेंस को चेक करने का है कि आप कितना अच्छे से पढ़ते हो। 4 million years ago our earth was an, ठीक है, 4 मिलियन अर्थ जो पहले जो हमारी अर्थ थी वो एक डीएनए वर्ड थी, आरएनए वर्ड थी, बोथ पार्शली एग्जिस्ट, दोनों पार्शली पाए जाते थे, प्रोटीन वर्ड थी। तो कुछ जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो आरएनए भी हो सकता है, डीएनए भी हो सकता है, प्रोटीन भी हो सकता है, और ऐसा भी हो सकता है कि पार्शली मतलब दोनों, मतलब जैसे आज पाए जाते हैं जैसे वायरस वगैरह में RNA as a genetic material होता है एंड अदर में आपका डीएनए जेनेटिक मटेरियल होता है। बट कंडीशन यहाँ पे क्या है कि 4 मिलियन ईयर्स एगो क्या कंडीशन थी, जो हमारा अर्थ था उस पर डीएनए वर्ड का डोमिनेंसी थी, आरएनए की डोमिनेंसी थी। कहने का मतलब जो भी हमारे फना एंड फ्लोरा थे उनमें जो जेनेटिक मटेरियल था, जो हेरिडिटी कंटेंट था वो आरएनए था। ठीक है, आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा। और इसका एग्जाम्पल आप ऐसे भी निकाल सकते हो कि हम कहते हैं ना हमारी जो अर्थ थी पहले कैसी थी, रिड्यूसिंग थी, ठीक है ना। तो 4 million years ago our earth was an RNA word को रिप्रेजेंट करती थी कि जो उस टाइम उसमें ऑर्गेनिज्म पाए जाते थे उनमें जेनेटिक मटेरियल या हेरिडिटी मटेरियल आरएनए होता था। ठीक है, आज जो कि डीएनए है पहले आरएनए होता था। करेक्ट आंसर गाइज आपका 4 का बी। Now question number fifth में हम बात करते हैं, who proposed the RNA molecule first catalysed by their own replication and developed a repertoire of enzymatic activities. मतलब ये एक सेंटेंस है कि जब से पहले हम समझते थे कि जो ENZYMES हैं वो प्रोटीन्स होते हैं, उसके बाद में एक टाइम ऐसा आया 1989 के करीब कि एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने बताया कि आरएनए अपना खुद का रिप्लिकेशन कर लेता है, इसके अलावा कुछ और भी बहुत सारी वो एंजाइमेटिक एक्टिविटीज़ को कैटलाइज करता है। तो कहने का मतलब फर्स्ट जो ऑब्जर्वर था फॉर this statement कि आरएनए की कैटालिटिक प्रॉपर्टी के बारे में स्टेटमेंट जारी करने वाला जो पहला साइंटिस्ट था वो कौन था, जिसने ये बताया था कि आरएनए खुद का रेप्लिकेशन करने के अलावा कुछ और भी एंजाइमेटिक एक्टिविटीज़ को ऑपरेट करता है। तो ये आपके थे गाइस फिफ्थ का जो करेक्ट आंसर है विलियम गिलबर्ट थे। ठीक है, करेक्ट आंसर आपका D. Now question number 6 and 7 बड़ा स्पेसिफिक क्वेश्चन है गाइस, केवल समझने की जरूरत है, एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। देखिए जनरली RIBOZYME कैटलाइज 6 में कह रहा और 7 में क्या कह रहा है RIBOZYME कैन कैटलाइज। एक होता है कि हम भाई क्या करते हैं, दूसरा कि हम क्या क्या कर सकते हैं, सेम भाई पॉइंट यहाँ पे है। तो क्वेश्चन नंबर 6 में बोला कि जनरली RIBOZYME जो कैटलाइज करता है वो केवल अपनी सेल्फ की करता है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 6 का सेल्फ का मतलब अपनी, सॉरी केवल वो आरएनए स्प्लाइसिंग करता है। करेक्ट आंसर आपका बी। जब ऐसे क्वेश्चन आ गई जनरली क्या करता है तो आरएनए स्प्लाइसिंग करता है, और जब यह कि RIBOZYME कैन कैटालाइज तब आपका आरएनए स्प्लाइसिंग तो करता ही है। इसके अलावा वो self cleavage of viroid RNA भी कर सकता है, सेल्फ क्लीवेज ऑफ वायरसॉइड मतलब सैटेलाइट आरएनए को भी कर सकता है, और डी ऑल ऑफ दी, तो वो सभी काम कर सकता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। नाउ क्वेश्चन नंबर 8 में हम बात करते हैं who got the Nobel prize in 1989 for discovering the function of RNA molecule. देखिए फिर वही क्वेश्चन हमने जो बताया कि 1989 में ये बात पता चली थी कि आरएनए जो होते हैं उनके फंक्शंस जो एंजाइमिक फंक्शन को डिस्कवर कराया गया था और उसके लिए 1989 में नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था। तो किन्हें दिया गया? थॉमस सेक को दिया गया था, सिडनी अल्टमान को, विलियम गिलबर्ट को, या बोथ ए एंड बी। तो गाइस विलियम अल्बर्ट का जो काम था वो दूसरा था, जो discovering of function of RNA के डिस्कवरिंग के लिए जो नोबेल प्राइज़ मिला था 1989 में वो आपका थॉमस सीक और सिडनी अल्टमान को दिया गया था गाइस। तो इस तरीके से करेक्ट आंसर होता है आपका 8 का डी। ठीक है, विलियम गिलबर्ट ने क्या किया था हमने आपको बताया था, विलियम गिलबर्ट का काम क्या था, विलियम गिलबर्ट का काम था उन्होंने आरएनए कैटालिटिक फंक्शन की बात करी थी, और ये जो फंक्शन की बात कर रहा है ये जनरल फंक्शन की बात कर रहा है, नोबेल प्राइज जो मिला था। ठीक है, गिलबर्ट का नाम कैटालिटिक फंक्शन की डिस्कवरी करने के लिए आता है। नाउ क्वेश्चन नंबर 9 में बात करते हैं, recently it was shown that कि RIBOZYME में आल्सो ब्रिंग अबाउट। देखिए एक क्वेश्चन और है सेम वही टॉपिक कि रिसेंटली इट वाज शोन, ये मतलब प्रूफ हो गया, शोन कर दिया गया कि RIBOZYME में आल्सो ब्रिंग अबाउट क्या, क्लीवेज ऑफ डीएनए मॉलिक्यूल। अब देखिए अभी आरएनए से आगे निकल गया, खुद का करता है आरएनए, डिफरेंट टाइप की आरएनए का करता है। अब कि वो डीएनए का भी, डीएनए की भी क्लीवेज कर सकता है, मतलब उसे ब्रेक कर सकता है। इसके अलावा selective amplification of RNA molecules का भी कर सकता है, सेल्फ स्प्लाइसिंग ऑफ इंट्रोन्स जो H R N A heteronuclear जो आरएनए होता है उसमें जो इंट्रेंस होते हैं, इंट्रोन्स का मतलब होता है कि जो वेस्टेज रीजन्स होते हैं उनकी स्प्लाइसिंग का, उनकी छटनी भी कर सकता है। ठीक है, तो ये काम इसके बहुत ही रिसेंटली डिस्कवरी में आते हैं कि cleavage of DNA molecules, selective amplification of RNA molecules and selective splicing of the introns in H N R N A. Guys ये भी इसका फंक्शन है और करेक्ट आंसर इस तरीके से होता है डी। नाउ क्वेश्चन नंबर 10 में हम बात करते हैं, Thomas Seeck discover a precursor of R N A in Tetrahymena. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, टेट्राहाइमीना से रिलेटेड जब भी कोई बात आएगी इस पे जो आर एन ए की कैटालिटिक पावर या आर एन ए के फंक्शन, तो इस, जो आपका ये गाइस ये आपका क्या है, एक सिलियट्स है, प्रोटोजोन्स है जिसमें सीलिया होते हैं, टेट्राहाइमीना स्पेशली इसका जो स्पीसीज होती है टेट्राहाइमीना थर्मोफिला, उसमें ये काम करे गए थे, उसमें ये सब डिस्कवरी हुई है। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि Thomas Seeck discover a precursor of R N A, मतलब राइबोसोमल आर एन ए का प्रिकर्सर जिससे राइबोसोमल आर एन ए बनता है वो इन्होंने खोजा था। कहाँ पे खोजा था? टेट्राहाइमीना, दैट मीन्स कि एक सिलिएटेड प्रोटोजोन्स है विच इज. तो ये जो टेट्रा, अब क्वेश्चन क्या पूछा है, देखो क्वेश्चन ने पूछा कि टेट्राहाइमीना क्या है, तो हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं इट इज सिलिएटेड प्रोटोजोन्स है, जिसका पूरी स्पीसीज जो थी कौन सी थी, टेट्राहाइमीना थर्मोफिला। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे जीनस के नाम से पूछा था कि टेट्राहाइमीना क्या है, तो ये सिलिएटेड प्रोटोजोआ है जहाँ पे थॉमस सीक ने आर एन ए के जो राइबोसोमल आर एन ए उसके प्रिकर्सर्स की खोज की थी।
नाउ काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, pseudo knot is a conformational structure concern with. देखिए सीडो नॉट एक जो किसी की स्ट्रक्चर बनाते हैं उसमें एक स्ट्रक्चर होती है, एक स्पेशल मतलब पॉइंट होता है, एक स्पेशल एरिया होता है जिसे हम बोलते हैं pseudo knot is a conformational structure concerned with. ये किससे जुड़ी मानी जाती है? इसका मतलब प्रोटीन से होता है, डीएनए से, आरएनए से या D all of the above से गाइस। तो इलेवन करेक्ट आंसर है सी, ये आरएनए में पाई जाती है सीडो नॉट. देखो क्या होता है इसका मतलब, it is related with tertiary structure of single stranded RNA की। जब हम टर्सरी स्ट्रक्चर बनाते हैं तो हमें उसमें ये स्ट्रक्चर दिखाई देती है सीडो not. Tertiary structure किसकी? सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए। तो आरएनए तो देखो मोस्ट ऑफ the case में सिंगल स्टैंडर्ड ही होता है, मगर उसकी ध्यान रखना है आपको टर्सरी स्ट्रक्चर में ये चीज़ अपीयर होती है। नाउ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में बात करते हैं, RNA splicing occurs in. RNA की जो स्प्लाइसिंग होती है वो कहाँ पे होती है? मतलब, अ, डीएनए में होती है, सॉरी कौन से ऑर्गेनिज्म लेवल बताना है। यूकैरियोटिक में होती है, बैक्टीरिया में होती है, आर्के बैक्टीरिया में होती है, ऑल ऑफ the होती है। देखो प्रोकैरियोट में तो नहीं होती है, ये बात आपको ध्यान रखना है। और आपका यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में होती है, बैक्टीरिया आपके प्रोकैरियोट में सिलेक्टेड की बात कर रहे हैं, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में होती है, बैक्टीरिया में भी होती है और आर्कियो बैक्टीरिया में भी होती है। तो आरएनए स्प्लाइसिंग आपका करेक्ट आंसर होता है डी, सभी जगह होती है जो इन ऑप्शन में प्रेजेंट है। नाउ क्वेश्चन नंबर थर्टीन में हम बात करते हैं, कुछ स्टेटमेंट है आरएनए के बारे में। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है गाइस, ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा टफ माने जाते हैं और बड़ा अच्छे क्वेश्चन होते हैं कि इनका हर एक पॉइंट एक क्वेश्चन को कैरी करता है, ठीक है। कौन सा सही है ये बताना है। पहला पॉइंट है RNA molecules exhibit varied conformation and function. मतलब आरएनए के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं क्योंकि वो तीन टाइप के होते हैं, एम आर टी, तो उनकी डिफरेंट, uh, कन्फर्मेशन का मतलब होता है उनके स्ट्रक्चर और फंक्शन भी उनके अलग-अलग होते हैं। बिल्कुल सही बात है। जैसे आपने देखा होगा मैसेंजर आरएनए क्या करता है और आर आरएनए क्या करता है, टी आरएनए क्या करता है ना, कोई प्रोटीन सिंथेसिस में, कोई प्रो-, राइबोसोम को बनाने में और कोई कोडान की बात करता है। Primary structure of RNA अगर हम देखें तो वो आपकी किससे सिमिलर होती है, डीएनए से। डीएनए की स्ट्रक्चर से सिमिलर होती है प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ आरएनए। ये बात भी सही है, पहला भी सही, दूसरा भी। थर्ड पॉइंट है कि राइबो, राइबोज जो शुगर होती है आरएनए की, जिसमें फाइव कार्बन होते हैं guys, ribose of RNA has an additional hydroxyl group at position number two पे। बिल्कुल सही बात है गाइस, ये तो बहुत ही कॉमन सा पॉइंट है कि जो राइबोज होती है गाइस उसमें आपने अगर इस तरीके से देखा होगा लाइक that, इस तरीके से, तो पोजीशन नंबर टू का मतलब हुआ यहाँ पे आपका सी एच टू ओ एच है, तो ये वाली जो पोजीशन होती है यहाँ पे एक डबल ओ एच होता है, ठीक है, यहाँ पे ओ एच, जबकि ये जो डीएनए की शुगर होती है डीऑक्सीराइबो उसमें ये वाला नहीं होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब है ribose of RNA has an additional O H group, uh, position number two make RNA more labile than DNA and provide a chemically reactive group participating in RNA mediated, mediated enzymatic event, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि राइबोज ऑफ डीएनए जो होता है वो एक एडिशनल ग्रुप रखता है पोजीशन नंबर टू पे। कौन सा ग्रुप है केमिकली का बोला हाइड्रोक्सिल ग्रुप ओ एच, और इसकी वजह से आरएनए में क्या चेंजेस आती हैं कि आरएनए थोड़ा सा लेवाइल हो जाता है एंड then इसके केम-, पूरा न्यू केमिकल ग्रुप इसमें अटैच हो जाता है जो कि आरएनए की जो एंजाइमेटिक एक्टिविटी जो उनमें सब में उसकी वजह से रिस्पॉन्सिबल होता है, उसके द्वारा जो एक्टिविटी होती है उनमें ये बहुत बड़ा अहम रोल प्ले करता है। नाउ डी है R N A cleaved into nucleotide by alkaline solution. ये बिल्कुल मेजर डिफरेंस है और ये इसी वजह का डिफरेंस होता है guys R N A D N A में कि जो आर एन ए होता है उसको वो अपने न्यूक्लियोटाइड में टूट जाएगा, ठीक है, जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड का बना होता है तो वो अपने न्यूक्लियोटाइड में टूट जाएगा अगर हम अल्कलाइन सोल्यूशन में उसे डाल दें, जबकि डीएनए पे कोई असर नहीं होगा। आप ये भी ध्यान रखें डीएनए पे कोई असर नहीं होगा। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे ही जितने भी स्टेटमेंट है गाइस सभी ठीक हैं, एकदम हंड्रेड परसेंट ठीक है यहाँ पे करेक्ट आंसर ये। एंड क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में हम बात करते हैं। देखिए assemblies that mediate gene expression, वो असेंबली जो जीन एक्सप्रेशन को मतलब करती हैं इन्वॉल्व, उसमें कौन इन्वॉल्व होता है? M R N A involve होता है, T R N A and D, all of the above. तो फोर्टीन करेक्ट आंसर आपका सी है। राइबोसोमल आर एन ए उन असेंबली का पार्ट होता है जो जीन एक्सप्रेशन में हेल्प करते हैं। देखिए सिंपल सा आंसर है, ऐसे केवल लिखने में आपको मॉडिफाई कर रहा है। असेंबलीज का मतलब क्या होता है? राइबोसोम, और, अ, एक्सप्रेशन का मतलब क्या होता है कि जो R N A to D N A और D N A to protein, D N A to protein जो होता है मेनली एक्सप्रेशन होता है, ठीक है, जो आपका कहाँ होता है? साइटोप्लाज्म में होता है, और डीएनए टू आरएनए आपका कहाँ होता है? ये न्यूक्लियस में होता है, जिसे हम ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं, और डीएनए आरएनए टू प्रोटीन को हम ट्रांसलेशन बोलते हैं, जो कि साइटोप्लाज्म में होता है। तो जो असेंबली जो होती है, जो मतलब पार्ट, जो पार्ट्स होते हैं जो कि एक्सप्रेशन में मतलब प्रोटीन के बनने में मदद करते हैं, उनमें क्या होता है? राइबोसोमल आरएनए होता है। सिंपल सा है, राइबोसोम में कौन सा होता है? राइबोसोमल आरएनए होता है। और असेंबली का मतलब यहाँ किससे है? राइबोसोम से। तो क्वेश्चन को केवल समझना है आपको, बाकी तो कुछ भी नहीं है। Now earliest catalyst are, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये भी समझने क्वेश्चन, सब ट्रिकी क्वेश्चन है, इसे GIC वाले EXAM के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं अर्लीस्ट कैटालिस्ट, और ये टीजीटी पीजीटी सभी EXAM के लिए मुझे लगता है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें कुछ सोचना नहीं है, कुछ कॉन्सेप्ट नहीं है, केवल आपको एक ये सोचना है आपकी स्टडी कितनी डीप है कि अर्लीस्ट कैटालिस्ट का मतलब क्या होता है गाइस, आरएनए। आरएनए की हमने डिस्कवरी करी कि they have catalytic power, but इसका मतलब ये थोड़ी नहीं है कि उन्होंने ये काम करना भी उसी टाइम स्टार्ट किया, वो तो पहले से ही करते थे, हमने डिस्कवर किया, हमारी टेक्नोलॉजी डेवलप हुई तो हमने पता कर लगाया कि आरएनए में भी कैटालिटिक पावर होती है। अब चूँकि हमारा चार, अ, फोर मिलियन ईयर्स एगो भी आरएनए पूरी डोमिनेंट था अर्थ पे, तो उस टाइम जो बायोकेमिकल रिएक्शन होती है उसमें आर कैटालिस्ट का काम कौन करता था? आरएनए करता था। तो सिंपल सा आंसर मिलता है कि अर्लीस्ट कैटालिस्ट कौन होंगे? आरएनए होंगे। करेक्ट आंसर क्या होगा फिफ्टीन का? सी। Now question number, अ, सिक्सटीन में बात करते हैं प्रोटीन काइनेज, ये जो काइनेज जो ENZYMES होते हैं वो मॉड्यूलेट करते हैं the activity of. देखिए प्रोटीन काइनेज जो होते हैं गाइस वो जो किसकी एक्टिविटी को, DNA RNA protein all of the above. तो आपको जो करेक्ट आंसर है वो जो प्रोटीन काइनेज जो होते हैं वो केवल प्रोटीन की एक्टिविटी को मॉड्यूलेट करते हैं, उनका डीएनए और आरएनए से कोई कंसर्न नहीं होता। जबकि हम अगर सिंपल सी बात करें, हम बायोकेमिस्ट्री पढ़ते हैं, खूब पढ़ते हैं, तो हमें ये लगता है कि प्रोटीन काइनेज जो होते हैं वो तो हर कहीं पे अपना पार्टिसिपेट करते हैं, डीएनए में भी, आरएनए में भी, प्रोटीन में भी, मगर ऐसा नहीं है। प्रोटीन काइनेज केवल प्रोटीन की एक्टिविटी को, प्रोटीन मतलब ENZYME की एक्टिविटी को मॉड्यूलेट करते हैं, उनका आरएनए और डीएनए की एक्टिविटी से कोई लेना देना नहीं होता है। करेक्ट आंसर आपका C. And now question number seventeen बात करते हैं, most ancient catalyst of the biological system. देखिए फिर वही बात आ गया, क्वेश्चन को पूछने का तरीका है, जो ऊपर क्वेश्चन पूछा था फिफ्टीन वही क्वेश्चन यहाँ पे, मगर पूछने का तरीका देखिए ऑप्शन भी चेंज कर दिए, मगर रेफरेंस क्वेश्चन का वही है, most ancient catalyst of biological system. Ancient catalyst की पूछे तो एंशिएंट कैटालिस्ट क्या थे गाइज, वो आरएनए थे। और जब आरएनए ENZYME का काम करता है तो हम उसे क्या बोलते हैं, RIBOZYME बोलते हैं। तो इस तरीके से करेक्ट आंसर क्या होगा गाइज, बी हो गया। कोई प्रॉब्लम नहीं, बड़ा सिंपल क्वेश्चन, केवल समझें चीज़ों को ना। ये देखिए अपने आप का एक नया क्वेश्चन है, just my origin, seed trust क्या है ये। देखिए सीड ट्रस्ट का मतलब होता है, सिंपल पहले मतलब समझें इसका, social education and environmental development, ठीक है, social education and environmental development इसका नाम होता है। और एक जो है वॉलेंट्री सोशल स्कीम होती है जो 1997 में स्टेब्लिश हुई, कहाँ पे, साउथ इंडिया हमारा तमिलनाडु में। और स्पेशली जो ऑर्गेनाइजेशन है ये स्कीम जो है ये लोरिस, जो इंडियन सिलेंडर लोरिस होता है, एक अर्बोरियल एनिमल होता है, उसके स्पेसिफिकली कंजर्वेशन के हित में काम करता है। और भी इसके बहुत सारे काम है, एलिफेंट कंजर्वेशन, टाइगर, मगर सबसे जो स्पेसिफिक कंजर्वेशन है वो इंडियन सिलेंडर लोरिस के फील्ड में, उसके कंजर्वेशन के फील्ड में काम करता है, जो कि आपका एक अर्बोरियल एनिमल होता है और स्पेशली ईस्टर्न घाट में आज के टाइम में पाया जाता है। पहले तो बहुत जगह पाया जाता था, बट अब ये केवल ईस्टर्न घाट में पाया जाता है, ठीक है, मोस्टली। तो करेक्ट आंसर आपका डी। ये जो इन्फॉर्मेशन है कि वॉलेंट्री सोशल स्कीम है 1997 में तमिलनाडु में स्टेब्लिश हुई थी और इसका फुल फॉर्म क्या होता है, social education and environmental development, और it is dedicated to conservation of Indian slender loris. Okay guys, correct question हम बताते हैं 19 में। देखिए इसमें भी वही बात बोली है, सिंपल सा कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो पहला देखते हैं हम, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जूलॉजिकल टर्म्स हैं इसमें। Larva is an intermediate stage while pupa is a primitive stage. सही बात है गाइस। देखो प्यूपा जो बनता है ना वो एक बिल्कुल सबसे पहला स्टेज होता है, जो ना खाता है ना पीता है ना कोई मूवमेंट होती है। जबकि लार्वा जो होता है इंटरमीडिएट स्टेज होती है, प्यूपा से आगे की ये कह सकते हैं। Now second point, organizer is a part of embryo having capability, capability to induce undifferentiated cells to follow a specific course of development. जो ऑर्गेनाइजर टर्म दिया जाता है कि एम्ब्रियो, जो हमारा एम्ब्रियो होता है उसके पार्टिकुलर सेल का ग्रुप होता है, मतलब हम कह सकते हैं एक पार्ट होता है एम्ब्रियो का, उसके अंदर एक कैपेबिलिटी होती है कि वो अनडिफरेंशिएटेड सेल जो होते हैं, जो कि इनका कोई फंक्शन डिसाइड नहीं होता, उन सेल को इंड्यूस करता है। क्या कि वो अपना एक पार्टिकुलर मतलब पार्टिकुलर काम को अडाप्ट कर लें। जैसे सपोज कर लीजिए कहीं पे मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज था, जैसे प्लांट में उन्होंने बहुत सारी सेल्स बना दी और वो सेल्स कैसी हैं, सब सेल्स इकट्ठा है, किसी को कोई काम नहीं मिला है। तो ऑर्गेनाइजर का मतलब होता है कि वो पर्सन, जैसे होता नहीं हमारे कि ऑर्गेनाइजर कौन है, कौन किसी काम का डिस्ट्रीब्यूशन करे, कोई इवेंट होती है तो उसमें ऑर्गेनाइजर होता है, सेम वही पॉइंट यहाँ पे। तो ऑर्गेनाइजर का मतलब part of embryo have capability to induce undifferentiated cells. Capability क्या कि जो अनडिफरेंशिएटेड सेल है उन्हें इंड्यूस कर दे to follow specific course of development, मतलब एक एक काम को उनका डिस्ट्रीब्यूशन कर दे। बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन गाइस और correct explanation of about the organizer. And now see, intron जो होते हैं a part of DNA but not included as a part of mature mRNA, मतलब पार्ट ऑफ डीएनए का होता है मगर जब उनकी स्प्लाइसिंग हो जाती है तो मैच्योर जब एमआरएनए बनता है तो उसमें वो नहीं होते। कहने का मतलब स्प्लाइसिंग के बाद वो रिमूव हो जाते हैं, डीएनए के पार्ट होते हैं मगर एमआरएनए के पार्ट नहीं होते। बहुत ही ज़्यादा अच्छा, very good. And D option है गाइज एक्सोन। एक्सोन क्या होता है, part of DNA but included as a part of mature mRNA. Exon का डिफरेंस क्या है कि वो डीएनए में भी होता है और मैच्योर एमआरएनए भी होता है। ये इंपॉर्टेंट है एक्सोन के बारे में। और ये स्टेटमेंट है ऑल ऑफ the above guys, तो सभी स्टेटमेंट करेक्ट है और बहुत ज़्यादा करेक्ट है। Thank you very much. And last question भी देख लेते हैं।
काफ़ी इंटरेस्टिंग कि what is similar in to in vitro and in vivo approach. काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होता है गाइस, हम बात करते हैं इन विट्रो की। जब बात आपने सुनी होगी तो सिंपल सा इसका मीनिंग होता है कि हम लेबोरेटरी में टेस्ट ट्यूब के अंदर जो कि कांच की बनी होती है, ठीक है, तो इन गिलास लिखा होता है, कभी इन टेस्ट ट्यूब लिखा होता है, तो वो तो रेफरेंस होता है इन विट्रो का कि हम कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं टेस्ट ट्यूब बेबी टाइप का और लेबोरेटरी में कर रहे हैं। तो पहला पॉइंट में बताया कि only in in vitro approach, देखिए ओनली इन विट्रो अप्रोच जो है वो एक्सपेरिमेंटली इंड्यूस होती है इन टेस्ट ट्यूब में, जबकि in vivo not like it, इसकी तरह नहीं होती है, ये तो गलत हो गया। दूसरा पॉइंट है in vivo approach is natural process, जबकि इन विट्रो आर्टिफिशियल है। इन वाइवो भी नेचुरल नहीं है, ये भी गलत हो गया। सी स्टेटमेंट है बोथ आर एक्सपेरिमेंटली इंड्यूस्ड, ये सही है। देखो इन वाइवो चाहे इन विट्रो दोनों ही एक्सपेरिमेंटल इंड्यूस होती हैं। एक ये होता है कि सिंपल लेबोरेटरी में करी जाती है उसे इन विट्रो कहते हैं, और सेम एक्सपेरिमेंट इंड्यूस करा जाता है ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर, ठीक है, उसे इन वाइवो कहा जाता है। तो सिंपल बात दोनों में सिमिलरिटी क्या है कि बोथ आर एक्सपेरिमेंटली इंड्यूस्ड हैं, जबकि ए और बी में दोनों में कुछ बातें ऐसी थी कि लिखा करेक्ट आंसर आपका सी हो गया। Thank you very much guys.